जब पिछली बार चुना हुआ था तो उन लोगों ने कहा था कि 500 रुपया प्रतिम हर एक महिला को देंगे नहीं दिया एक कुछ नहीं दिया दूसरी बात जब अभी चुना हुआ तो उन्होंने हम ने तो कहा था कि 12,000 रुपया साला न देंगे उन्हें कहा कि 15,000 रुपय सालान नहीं है तक उनकी बात पर विश्वास नहीं किया तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि ये कटाक्ष जो है ना मतलब आप सुने भी ना उनकी बात को तो जाधा है जीवन तो जीवन है वो चाहि किसी का हो उसमें कोई ये बात नहीं है जिसकी आवशक्ता होगी उसको फिर से सुरक्षा मोहया कराए जाएगी और पूरा प्रयास ही होगा कि हर तरफ सुरक्षा का मही माहौल हो ताकि अधरिक्त किसी को सुरक्षा पदान करने की आवशक्ता न प्रारम्ब होगा और उसी तारतम में आप देखें कि आज महतारी बंदन योजना प्रारम्ब हो गया है और सतर लाग से धिक महताओं बहनों को शाल में 12,000 रुपया दिया जाना यह प्रारम्ब किया जा चुका है जी आज विजपूर गय थे नकसली फिर नेताओं पर हमला कर रहे हैं अभी भी वारता के लिए राता को खुला है देखें मैं आपसे कहना यह चाहता हूँ के नकसलीयों में अधिक्तम लोग जो बहकावे के करण हैं दबाव के करण हैं उनसे वारता का समय सदैयों खुला है हाधी रात को खुला है और बिलकुल सरकार हरसमें यह तैयार है यह जो कुछ हो रहा है यह दुखध है मैं यह पूछना चाहता हूँ कि बस्तर के गाओं में अगर अगर स्कूल खुल जाए वहां तक आने जाने के लिए सड़के बन जाए ताकि कोई बीमार हो तो जल्द से जल्द उसको इलाज मुहिया कराई जा सके वहाँ शुद पानी मिल जाए वहाँ पर बिजली पहुँचाए वहाँ मुबाइल का नेटवर्क पहुँचाए तो क्या गलत है इसमें? क्यों रोका जाता है इन बातों को? अज़ाद दो दिन हो गया इसाद